1849 में आजी के दिन मुल्तान के स्वण्यूक्त दीवान मुल्राज ने अंग्रेजों के समक्ष आत्म समर्पन कर दिया था और इसके साथ मुल्तान की घेराबंदी समाप्थ हो गई थी हलाके सिखों ने कड़ा मुकाबला किया लेकिन स्टेंडिया कंपनी के सेनाओं और बंदूकों से उनका कोई मुकाबला नहीं था 1897 में इसे दिन बांगला संगितकार उपन्यासकार और कवी दिलीब कुमार रोय का जन्म पश्चिम बंगाल के नादिया के कृष्णा नगर में हुआ था 1965 में संगीत नाटक अकादमी ने सहित्य में उनके योगदान के लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया था 1934 में आज़ी के दिन फिल्मकार विजय आनंद का जन्म पंजाब के गुरदासपुर में हुआ था